जय हिंद दोस्तों 20 नवंबर के करेंट अफेयर्स में आप सभी का स्वागत है। और आज के करेंट अफेयर्स का पहला टॉपिक भारत के सुपर कंप्यूटर परम सिद्धि के बारे में है। भारत का यह super computer artificial intelligence super computer है, जिसे दुनिया भर के 500 सबसे शक्तिशाली सुपर कंप्यूटरों की सूची में तिरसठवां स्थान मिला है। इस सुपर कंप्यूटर परम सिद्धि की स्पीड 5.267 पेंटाफ्लॉप्स है। फ्लॉप्स का अर्थ होता है कोई भी सुपर कंप्यूटर एक सेकंड में जितना भी कैलकुलेशन करता है, उसे फ्लॉप्स से दर्शाते हैं। और पेंटा का अर्थ है कि दस की घाते पंद्रह, यानी कि पेंटाफ्लॉप्स की स्पीड वाला सुपर कंप्यूटर दस की घाते पंद्रह संक्रियाओं को एक सेकंड में निपटा सकता है। और परम सिद्धि की जो स्पीड है वो 5.267 पेंटाफ्लॉप्स है। भारत का यह सुपर कंप्यूटर मौसम की भविष्यवाणी करने में, ऑयल और गैस के एक्सप्लोरेशन में, एजुकेशन के लिए ऑनलाइन पाठ्यक्रम तैयार करने में, एरो डिजाइन आदि के अध्ययन में मददगार साबित होगा। परम सिद्धि सुपर कंप्यूटर को इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय और विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के द्वारा डेवलप किया गया। याद रखिएगा, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री और and science and technology department के द्वारा डेवलप किया गया है। ये भारत का सबसे high performance artificial intelligence super computer है। ये सुपर कंप्यूटर कोविड नाइन्टीन के खिलाफ रिसर्च करने में, जीनोम सीक्वेंसिंग करने में वैज्ञानिकों की मदद कर सकता है। इस कंप्यूटर में जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी यानी कृत्रिम बुद्धिमत्ता की प्रणाली लगाई गई है, उससे बाढ़ का पूर्वानुमान लगाना आसान हो जाएगा। साथ साथ कंप्यूटेशनल रसायन विज्ञान और खगोल भौतिकी, दवा विज्ञान और स्वास्थ्य देखभाल प्रणाली में हेल्प मिलेगी। भारत का जो पहला सुपर कंप्यूटर था वो परम आठ हज़ार था और इसका विकास तब हुआ था जब अमेरिका ने भारत को सुपर कंप्यूटर की तकनीकी देने से मना कर दिया गया था। इसे उन्नीस सौ इक्यानवे में विकसित किया गया था। और विश्व के सबसे तेज़ सुपर कंप्यूटर की अगर बात की जाए तो जापान का फुगाकू सुपर कंप्यूटर दुनिया का सबसे तेज़ सुपर कंप्यूटर है। भारत के सुपर कंप्यूटिंग मिशन की बात की जाए तो भारत का जो राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन है 2015 में इसकी घोषणा हो गई थी और इस सुपर कंप्यूटिंग मिशन का उद्देश्य था कि 70 से अधिक हाई परफॉर्मिंग कंप्यूटरों को या फिर हाई परफॉर्मिंग कंप्यूटिंग सुविधाओं के साथ एक विशाल सुपर कंप्यूटिंग ग्रिड की स्थापना की जाए, ताकि देश भर में जो नेशनल लेवल के एजुकेशनल इंस्टीट्यूट है और रिसर्च एंड डेवलपमेंट इंस्टीट्यूट है, उनको और अधिक मजबूती प्रदान की जा सके। और भारत की इस राष्ट्रीय कंप्यूटिंग, सॉरी, राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन के अंतर्गत पहला जो सुपर कंप्यूटर था वो बी एच यू में परम शिवाय नाम से स्थापित किया गया था। तो याद रखिएगा कि राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन या नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन के अंतर्गत जो पहला कंप्यूटर स्थापित किया गया था वो परम शिवाय था और इसे बनारस बी एच यू में स्थापित किया गया था। अब चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। अगला topic open acreage licensing policy से संबंधित है। अभी पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस और इस्पात मंत्रालय ने ओपन एकरेज लाइसेंसिंग प्रणाली के अंतर्गत अन्वेषण और उत्पादन ब्लॉकों को प्रदान किया है और जिनमें ओ एन जी सी को सात ब्लॉक मिले हैं और जबकि ओ I L यानी कि ऑयल इंडिया लिमिटेड को चार ब्लॉक मिले हैं। देखिए, भारत में पहले प्राकृतिक गैसों के उत्खनन के लिए कंपनियों को जो लाइसेंस दी जा, दिए जाते थे उसके लिए एक पॉलिसी लाई गई थी नेल्प नाम से, जिसे न्यू एक्सप्लोरेशन लाइसेंसिंग पॉलिसी के नाम से जाना जाता था। लेकिन वो पॉलिसी, वो योजना उतनी कारगर नहीं थी, सरकार को भी फ़ायदा नहीं हो रहा था और उसकी प्रक्रिया भी पारदर्शी नहीं थी, जिस कारण 2016 में नेल्प को हटाकर हेल्प पॉलिसी लाई गई, जिसको हाइड्रोकार्बन एक्सप्लोरेशन लाइसेंसिंग पॉलिसी के नाम से भी जानते हैं। और इसी पॉलिसी के अंतर्गत ओ ए एल पी यानी ओपन एकरेज लाइसेंसिंग पॉलिसी को लॉन्च किया गया है 2017 में, जिसे तेल और गैस की खोज के लिए भारत सरकार की एक नई नीति के रूप में जाना जा सकता है। और ये हाइड्रोकार्बन के सभी रूपों की खोज और उत्पादन के लिए एक समान लाइसेंस प्रदान करता है। और जहां नेल्प में सरकार को राजस्व प्राप्ति में घाटा हो जाता था, तो इस नीति में राजस्व साझाकरण मॉडल लाया गया और इसी मॉडल से ब्लॉकों की पेशकश की जाती है। और सरकार को इस पॉलिसी को लागू करने के बाद से राजस्व की प्राप्ति अधिक हुई है, राजस्व में बढ़ोतरी हुई है सरकार के पास। और ये पॉलिसी पिछली पॉलिसी की तुलना में ज़्यादा सुगम्य है, ज़्यादा पारदर्शी है। अब चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। अगला topic P M F M E से रिलेटेड है, यानी formalisation of micro food processing enterprises scheme. अभी केंद्रीय खाद्य मंत्री जो नरेंद्र सिंह तोमर हैं, उन्होंने सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्यमों के औपचारिकरण की योजना, जिसे P M F M E के नाम से जाना जाता है, इसके क्षमता निर्माण घटक का उद्घाटन किया है। और साथ ही साथ इन्होंने भारत के one district one product digital map को भी लॉन्च किया है। इस डिजिटल मैप से सभी राज्यों के ओ डी ओ पी उत्पादों का विवरण मिलेगा। ओ डी ओ पी सभी लोग जान रहे होंगे कि एक ज़िले में किसी एक खास उत्पाद को ही बढ़ावा दिया जा रहा है ताकि उस उत्पाद से उस ज़िले की पहचान हो सके। इस P M F M E योजना का उद्देश्य खाद्य प्रसंस्करण के क्षेत्र में जो इंटरप्रेन्योर काम कर रहे हैं, जो ग्रुप्स काम कर रहे हैं, जो सेल्फ हेल्प ग्रुप काम कर रहे हैं, एफ पी ओ हैं, सहकारी समितियां हैं और जो अन्य लोग जुड़ कर के काम कर रहे हैं खाद्य प्रसंस्करण के क्षेत्र में, तो उन्हें प्रशिक्षित करना है। और इस योजना के क्षमता निर्माण घटक के अंतर्गत मास्टर ट्रेनरों को ऑनलाइन प्रशिक्षण दिया जाएगा और वो वो प्रशिक्षण जो प्राप्त करेंगे मास्टर ट्रेनर, वो जिला स्तरीय प्रशिक्षकों को प्रशिक्षित करेंगे और जो जिला स्तर पर प्रशिक्षण प्राप्त करेंगे वो अन्य क्षेत्रीय स्तर पर जो लाभार्थी जुड़ेंगे उन्हें प्रशिक्षण देंगे। और इस कार्यक्रम P M F M E इसके क्षमता निर्माण घटक के तहत प्रशिक्षण कार्यक्रम का आकलन और प्रमाणन करने के लिए not for profit organisation food industry capacity and skill initiative F I C S I ये करेगा। यानी कि P M F M E कार्यक्रम के अंतर्गत जो भी ऑनलाइन प्रशिक्षण का कार्यक्रम दिया जाएगा, जो भी प्रशिक्षण दिए जाएंगे, उन प्रशिक्षण कार्यक्रमों का आकलन और प्रमाणन F I C S I यानी food industry capacity and skill initiative करेगा। अब प्रधानमंत्री सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्यमों के औपचारिकरण की योजना की बात करें, यानी PM formalisation of micro food processing enterprises scheme की बात करते हैं, तो इसे वर्तमान में सूक्ष्म खाद्य प्रसंस्करण उद्योगों के उन्नयन के लिए विभिन्न प्रकार के समर्थन दिए जाते हैं, जैसे वित्तीय समर्थन, तकनीकी सहायता और व्यवसाय में सुगमता प्राप्त करने के लिए अन्य संसाधन भी प्रदान किए जाते हैं। इस योजना को राज्यों के साथ मिलकर खाद्य प्रसंस्करण उद्योग मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया था और इसे आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत ही लॉन्च किया गया था। ये P M F M E यानी प्रधानमंत्री formalisation of micro food processing enterprises scheme Akhil Bharatiya केंद्र प्रायोजित योजना है, यानी कि केंद्र इसमें पूरी तरह से फंड देगा और इस योजना के अंतर्गत सरकार पाँच सालों में यानी 2020-21 से लेकर 2024-25 तक दस हज़ार करोड़ रुपए खर्च करेगी और लगभग दो लाख उद्यम, जो दो लाख इंटरप्राइजेज हैं, दो जो दो लाख काम हैं, जो फूड प्रोसेसिंग से रिलेटेड हैं, दो लाख उद्यमों को कवर करेगी। अब चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। अगला टॉपिक संविधान दिवस की यूथ क्लब की गतिविधि के बारे में है। रक्षा मंत्री ने एनसीसी के महीने भर चलने वाली राष्ट्रव्यापी संविधान दिवस यूथ क्लब की गतिविधियों के प्रोग्राम का उद्घाटन किया है और रक्षा मंत्री ने ये उद्घाटन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया। चूँकि कोरोना का समय चल रहा है, कोविड का समय चल रहा है, तो फिजिकली प्रेजेंट होने से लोग बच रहे हैं और वर्चुअल माध्यम से ही कार्यक्रमों का संचालन कर रहे हैं, कार्यक्रमों का उद्घाटन कर रहे हैं। तो ये जो एनसीसी का राष्ट्रव्यापी संविधान दिवस यूथ क्लब का कार्यक्रम है तो रक्षा मंत्री ने इसे ही वर्चुअल उद्घाटन किया है। और इस उद्देश्य का, इस कार्यक्रम का उद्देश्य पूरे भारत भर में लोगों को भारतीय संविधान के बारे में जागरूक करना है और इसके लिए युवाओं को जुटाना है। यानी कि पूरे भारत भर में भारतीय संविधान के बारे में जागरूक करने के लिए युवाओं को जुटाने का कार्य करता है एनसीसी। एनसीसी के साथ साथ अन्य ऐसे संगठन हैं जो एनसीसी के साथ मिल करके 18 नवंबर से 13 दिसंबर तक दो, 13 दिसंबर 2020 तक इस अभियान को, कौन से अभियान, संविधान के बारे में जागरूकता फैलाने के अभियान को मिल करके अंजाम देंगे। एनसीसी एक तो है, दूसरा राष्ट्रीय सेवा योजना है, तीसरा संगठन नेहरू युवा केंद्र संगठन है, चौथा the Bharat scouts and guide संगठन है, Hindustan scouts and guides association के साथ मिलकर रेड क्रॉस इस अभियान को संपन्न करेगा। और इस अभियान के दौरान दो दिनों की अवधि के लिए युवाओं के द्वारा राष्ट्रव्यापी स्तर की रक्तदान शिविर का भी आयोजन किया जाएगा। अब चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। अगला टॉपिक प्रधानमंत्री मोदी और जेवियर बेटल की द्वारा की गई भारत लग्जमबर्ग आभासी शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता के बारे में है। भारत और लग्जमबर्ग के बीच सहयोग को बढ़ावा देने के लिए लग्जमबर्ग के जो मुखिया हैं प्रधानमंत्री हैं जेवियर बेटल और भारत के जो मुखिया हैं प्रधानमंत्री हैं श्री नरेंद्र मोदी जी, इन्होंने मिल करके शिखर सम्मेलन आयोजित किया, जिसमें चर्चा की गई कि कैसे भारत और लग्जमबर्ग मिल करके अपने आपसी सहयोगों को मजबूत कर सकते हैं और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी एक दूसरे का सहयोग कैसे कर सकते हैं। ये जो दो दोनों देशों के बीच शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ, ये पिछले दो दशकों में भारत और लग्जमबर्ग के बीच पहला स्वचालित शिखर सम्मेलन था। लग्जमबर्ग की बात की जाए तो लग्जमबर्ग एक लैंडलॉक्ड देश है, यानी कि इसकी सीमा समुद्र से जुड़ी नहीं है, बल्कि चारों तरफ ये ज़मीनी देशों से घिरा हुआ है, यानी कि इसके चारों तरफ ज़मीनी ज़मीन है, समुद्र से घिरा हुआ देश नहीं है, इस कारण लैंडलॉक्ड देश है और ये पश्चिमी यूरोप में स्थित है। अब देखिए इस देश के लग्जमबर्ग के पूर्व की बात की जाए तो इसके पूर्व में जर्मनी है, इसके दक्षिण में फ्रांस है और पश्चिम उत्तर में बेल्जियम है। तो याद रखिएगा लग्जमबर्ग को कि ये एक लैंडलॉक्ड देश है जो पश्चिमी यूरोप में है और इसकी राजधानी लग्जमबर्ग सिटी है। और यू यूरोपीय संघ की जो चार राजधानियाँ हैं उनमें से एक राजधानी लग्जमबर्ग सिटी है। चार राजधानियाँ कौन कौन सी हैं? ब्रसेल्स, फ्रैंकफर्ट, स्ट्रासबर्ग और लग्जमबर्ग सिटी। लग्जमबर्ग सिटी जो है वो लग्जमबर्ग की राजधानी है। अब चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। अगला टॉपिक अंतर्राष्ट्रीय बाल अधिकार दिवस या फिर कह सकते हैं सार्वभौमिक बाल दिवस के बारे में है। भारत में बाल दिवस अलग तिथि को मनाया जाता है और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर 20 नवंबर को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र के द्वारा हर वर्ष 20 नवंबर को अंतर्राष्ट्रीय बाल अधिकार दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को बचपन दिवस के नाम से भी जाना जाता है। और बच्चों के अधिकारों को लेकर संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा जो निर्धारित मापदंड किए दिए गए हैं, उसको दुनिया के एक सौ इक्यानवे देशों ने स्वीकार किया है और बच्चों के अधिकारों के प्रति अपनी जागरूकता ज़ाहिर की है। अंतर्राष्ट्रीय बाल अधिकार दिवस की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी और इस दिवस की जो परिकल्पना है वो कृष्णा मेनन ने दी थी। ये दिवस बच्चों में अंतर्राष्ट्रीय एकजुटता, बच्चों के प्रति जागरूकता और बच्चों के कल्याण को बढ़ावा देने के लिए मनाया जाता है। देखिए, 20 नवंबर को जो संयुक्त राष्ट्र की जनरल असेंबली है उसने उन्नीस सौ उनसठ, बीस नवंबर उन्नीस सौ उनसठ को बाल अधिकारियों को, बाल अधिकारों को घोषित किया था और 20 नवंबर उन्नीस सौ नवासी में संयुक्त राष्ट्र ने बाल अधिकारों पर हुए सम्मेलन के सुझावों को अपनाया था और उन्नीस सौ उनसठ और उन्नीस सौ नवासी यानी 1959 और 1989 में जो भी समझौते हुए थे, जो भी घोषणाएँ हुई थी, उनको संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 1990 में, 1990 में अपना लिया था। अगर बाल अधिकारों की बात की जाए तो बाल अधिकारों को चार भागों में बांटा जा सकता है और ये अधिकार संयुक्त राष्ट्र के द्वारा ही निर्धारित किए गए हैं। पहला तो है उनके जीवन जीने का अधिकार, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, सबको अच्छा जीवन जीने का अधिकार है, अच्छा खाने पीने का अधिकार है। दूसरे अधिकार में संरक्षण का अधिकार आता है और संरक्षण उन्हें किन चीज़ों से हो, शोषण से संरक्षण हो, उन्हें जबरन कार्य न कराया जाए, उनका व्यापार न किया जाए, बाल विवाह न किया जाए और उन्हें विकास के अवसर दिए जाएं। तीसरा जो अधिकार है वो बच्चों की सहभागिता का अधिकार है। सहभागिता का अर्थ है कि बच्चों से जुड़ें, बच्चों की बात सुनें, किसी भी बात में या कोई मुद्दे हों तो उनसे जुड़ें और जुड़ें कैसे, जब उनकी बात सुनेंगे, किसी मुद्दे पर उनकी राय लेंगे, किसी भी मुद्दे पर उनसे बात करेंगे तो वो खुद को उसमें इंक्लूड कर सकेंगे, यानी तब उन्हें सहभागिता का अधिकार मिल जाएगा। और अंतिम अधिकार है, चौथा अधिकार है उनका विकास का अधिकार। और विकास के लिए क्या ज़रूरी है? विकास के लिए शिक्षा होनी चाहिए, मनोरंजन के अवसर होने चाहिए, तभी बच्चों का बेहतर विकास हो सकता है। आज के करेंट अफेयर्स में बस इतना ही। जो भी करेंट अफेयर आप देख रहे हैं इसको अपने नोट्स में ज़रूर लिखते रहें, ये आपके प्रीलिम मेंस दोनों में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। अगर आप तैयारी से संबंधित किसी भी प्रकार की जानकारी चाहते हैं या फिर प्रीलिम और मेंस के लिए कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं तो जो कॉन्टैक्ट नंबर दिया गया है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस पर जाकर व्हाट्सएप कर सकते हैं, आपको डिटेल दे दी जाएगी। कोर्स हमारे शुरू हो गए हैं, एडमिशन आप ले सकते हैं और डेमो लेने के लिए आप डेमो रिक्वेस्ट व्हाट्सएप पर मैसेज कर सकते हैं, आपको डेमो दे दिया जाएगा, आपको लिंक दे दिया जाएगा पोर्टल का, जहां से आप जा कर के डेमो देख सकते हैं। चाहे वो प्रीलिम मेंस की क्लास का हो या फिर टेस्ट सीरीज का हो, सारा डेमो पोर्टल पर अवेलेबल है। करंट अफेयर की इस पीडीएफ के लिए आप telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, लेटेस्ट अपडेट के लिए facebook ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए।
मिलते हैं फिर। जय हिंद।